हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद करते हैं काफी अच्छे होगे काफी बड़िया होगे कल का जो मैच है वो है केक्यार बसे संराइज इस हैदराबाद का मैच है उमीद करते हैं मैच कमाल का होगा इस वीडियो का अगर आप अंतक देखोगे तो मैं आपसे गैरांटी देता हूँ कि इस वीडियो में आपको सारी इंफोमिसन बता दी गई है कल के मैच के रिलेटेड बस दोस्तों मैं आपसे एकी रिक्वेस्ट है की चैनल सस्क्राइब कर दो यार डिस्क्रिप्शन में टेलीक्राम लिंक के उसे जोईन कर लो बस दो काम कर दो क्योंकि मैच की अपडेड उस मैच भी कमार का खेले थे लिंकू सिंग इनके बारे में बताने की जरूती नहीं है लास्ट के पांच गेंद पांच भी गलत कहें तो छे गेंद क्योंकि जो आखरे बॉल भी था वह भी सिक्स मारा और उसके बाद श्ट्राइक पाने के बाद पांच चक्क्या यानि कि छे गेंदों में छे चक्के लगाए अंद्रे रसल सुनील नारायन सर्दूल ठाकूर लौकी फर्गरसन उमेश यादव वरुन चकरवरती एक नंबर टीम है अगर आप देखिए बैटिंग लाइन अप में देखोगे तो फर्गरसन तक हिटिंग कर सकते हैं यहां तक दिखा ग बढ़ियां बॉलिंग बढ़ियां और पंटर की टीम है पंटर को जैकपट मेंच देती है दो मैच इन्होंने एक बैंगलोर से और गुजरात से दोनों में जैकपट मेंच दिये बात करें सन्राइज हैदराबाद की तो इसमें हैरी ब्रूक मैंक अगरवाल राहुल तिरप जीता है तो इनका confidence थोड़ा तो जरूर बढ़ा होगा है हैरी ब्रूक और मैंक अगरवाल ऑपनिंग करेंगे हैरी ब्रूक पर इन्होंने काफी भरोजा जताया है उमीद करते हैं कल का मैच में है अगर टीम को जीतना है तो इनका बला चलना जरूरी है राउल तिरपार्ट की सुरू से बहतर रही है इस एर भी थोड़ी कमजोर जड़ू होई है मगर अभी भी कह सकते हैं टीम बहतरीन गेंदवाजी करती है अगर बात करें ग्राउंड की तो इडिन गार्डन में मैच है 79 में से 47 चेस हुए है 32 डिफेंड हुए हैं तो कहा जा सकता है एक हलका से अ अगर वो भी रन इसलिए ही चेस हो जाते हैं क्योंकि जादर रन नहीं बनते हैं अगर एक बार 200 से जादर रन बन जाए तो नॉर्मली चेस करना इस ग्राउंड पे काभी मुस्किल हो जाता है है टू हैट की बात करें तो 23 में से 15 मैच किलकाता नाइट राइडर और 8 मैच ह और एक हैदराबाद ने जीता है तो पूरा पूरी एडवांटेज कुलकाता के साइड है टीम भी कुलकाता की बैतर है ग्राउंड भी कुलकाता का है तो जालातर एडवांटेज है वो कुलकाता नाइट राइडर की तरफ है बस देखना है कि कल के मैच टॉस कौन जीतेगा और कौन आएगा गेंदबाजी पर हमारी तब से भी नर हिदराबाद ही है